हेलो फ्रेंड्स, तो आ गए मैं एक और नई वीडियो के साथ। यार Rank pushing के एपिसोड नंबर बयालीस होने वाला है। तो आज मैं आपको सोलो का एक फुल मैच का गेम प्ले दिखाने वाला हूँ। यार बारह तारीख को सीज़न एंड होने वाला है, तो आने वाले न्यू सीज़न में आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे यार जो GRANDMASTER करना चाहते हो या फिर मास्टर या फिर हीरोइक में भी कई कई लोग खुश रह जाते हो। तो फिर ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि ये वीडियो ना काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपके लिए Rank push करने में। तो इसीलिए अभी मैं आपको फुल मैच का ही गेम प्ले दिखा रहा हूँ, जिससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग सके कि आखिर Rank push कैसे करते हैं। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है, जैसा कि आप लोग देख ही सकते हो प्लेन भी आ चुका है। यहाँ पर मैं अभी जाने वाला था ब्लू जोन में, क्योंकि ब्लू जोन काफ़ी ज़्यादा दूर था यार। तो ब्लू जोन रहे या फिर कोई सा भी रहे, लेकिन सबसे दूर में जाओ यार, मतलब कहीं भी जाओ लेकिन सबसे दूर में जाना प्लेन के। तो ब्लू जोन की तरफ मैं जाने वाला था क्योंकि वो बहुत ज़्यादा दूर में था, वहाँ बंदे जाने के काफ़ी ज़्यादा कम चांस थे। और अगर जाते भी तो यहाँ से ही जाते, मतलब लॉन्च पे, लॉन्च पैड बोल रहा हूँ यार, जिप लाइन से ही जाते, मतलब ब्लू जोन की तरफ। तो मैं तो फैल्को लगा कर खेल रहा हूँ, तो ईजिली सबसे पहले यहाँ पर मैं उतर चुका था जिप लाइन में। और जब भी सोलो में खेल रहे हो ना, तो फिर हमेशा फैल्को लगा कर ही खेलो। और अगर आपको लैंडिंग करना नहीं आता तो फिर नीचे देखो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक वीडियो का लिंक दिया, लैंडिंग कैसे करें ऐसा लिखा होगा, उसके नीचे एक वीडियो का लिंक होगा, उस वीडियो को देख लो, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा लैंडिंग से रिलेटेड। तो यहाँ पर मैं आराम से जाके अभी लूट वगैरह करूँगा, अगर कोई बंदा आएगा तो आपको दिखाऊँगा। तो वीडियो का पार्ट मैंने बहुत बड़ा पार्ट कट कर दिया है क्योंकि कोई बंदा ही नहीं आया भाई सेंटोसा में। मैंने आराम से लूट वगैरह किया, देखोगे तो अभी तक मेरा जीरो ही किल है। तो ऐसा ही होता है, बहुत ज़्यादा दूर में जब जाओगे ना आप तो फिर बंदे आने के काफ़ी ज़्यादा कम चांस रहते हैं। अभी ना मैं आपको इस वाले वीडियो में एक अपना खुद का पर्सनल टिप्स देता हूँ, जिसको मैं फॉलो करके सोलो में खेलता हूँ। ये मेरा पर्सनल खुद का टिप्स है, मतलब एक टारगेट बना के मैं खेलता हूँ हर मैच में। जैसे ये मैच स्टार्ट हुआ ना तो मेरे को एक टारगेट बनाना रहता है कि मैं कितना किल करूँगा इस वाले मैच में। ऐसा करके आप खुद टारगेट बनाओ कि एक टारगेट बना के खेलो कि मेरे को इतना किल करना है, और उसके हिसाब से फिर सर्वाइव करना स्टार्ट करो। जैसे कि मैं टारगेट रखता हूँ अपना दस किल का, तो जब मेरा दस किल का टारगेट है ना तो उससे जस्ट डबल, मतलब बीस बंदे जब अलाइव रहते हैं ना, तब मैं फिर मतलब थोड़ा बहुत खुल के खेलना स्टार्ट कर देता हूँ। अभी देखोगे तो मेरा टारगेट था दस किल इस वाले मैच में, तो बीस बंदे जब अलाइव थे ना तब मैंने मतलब बाहर निकला। और यहाँ पर देखोगे तो मैं अभी कॉर्नर में नहीं हूँ। जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ कि हमेशा कॉर्नर में रह के खेलो, जोन के साथ साथ खेलो। तो लेकिन जब आपका टारगेट दो किल, चार किल या फिर पाँच किल है तब जाके वैसा खेलो। लेकिन इस वाले मैच में मेरा टारगेट जो था वो दस किल करने का था, इसलिए मैं थोड़ा बाहर निकल गया था किल करने के लिए, बंदे ढूंढ रहा था। लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ कि ऐसा करके आप खेलो। आप स्टार्टिंग के दिन खेल रहे हो तो कम से कम आप चार से पाँच किल का टारगेट रखो, मतलब कि आप जब दस बंदे अलाइव रहे ना उसके बाद फिर बाहर निकलो और थोड़ा खुल कर फाइट लेना स्टार्ट करो।
अब ये चीज़ मैं खुद के मतलब एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ, जो जैसा मैं हमेशा खेलता हूँ उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसा करके आपको खेलना चाहिए करके। देखो यार अभी इस टाइम पे मैं आपको एकदम सही सही बात बता रहा हूँ। ये सब चीज़ जितना भी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो ना टोटली आपके गेम प्ले के ऊपर डिपेंड करता है। यार भाई मैं वीडियो बना रहा हूँ, मेरे गेम का सिचुएशन अलग है और मैं अलग तरीके से खेलता हूँ। मतलब हर बंदा अपने अपने तरीके से खेलता है, सबका स्ट्रेटेजी अलग अलग रहता है। और मेरे अभी गेम का सिचुएशन अलग है, आपके गेम का सिचुएशन अलग रहेगा, कभी भी सेम नहीं रहेगा दोनों का। तो यहाँ पर देखोगे ना तो ये बंदा पता नहीं यार कब से ऊपर आकर बैठ गया था, मेरे को पता ही नहीं चला भाई। अब मैं कुछ और बोल रहा था, कुछ और बोलने लगा। तो यही बात मैं बता रहा हूँ। देखो यार मैं अपनी तरफ से पूरा ट्राई कर रहा हूँ कि जितना ज़्यादा हो सके उतना अच्छे से आपको बता पाऊँ कि मैं हर तरह से आपको इसीलिए बता रहा हूँ। आप थोड़ा रस करके खेलते हो तो फिर अपना किल का टारगेट आप दस रखो, मतलब कि बीस बंदे जब अलाइव रहे तब बाहर निकलो किल करने के लिए। लेकिन अगर आप थोड़ा बहुत सर्वाइव करके खेलते हो तो फिर दस बंदे अलाइव रहे उस टाइम पे बाहर निकलो, मतलब कि अपना किल का टारगेट उस टाइम पे पाँच से नहीं चार से पाँच रखो। इजीली आप दस बंदे में से चार पाँच किल कर लोगे आसानी से। अब मैं अपना बात बताता हूँ कि मैं किस तरह से खेलता हूँ, जैसा मैं हमेशा खेलता हूँ उस हिसाब से आपको बता रहा हूँ। देखो यार थोड़ा बहुत हार्ड लॉबी आता है, मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड लॉबी आया रहता है ना, तो उस टाइम पे मेरा किल का टारगेट रहता है चार से पाँच किल, मतलब दस बंदे जब जिंदा रहते हैं ना, अलाइव रहते हैं, उस टाइम पे मैं किल करना स्टार्ट करता हूँ। बाकी टाइम पे पूरा सर्वाइव करता हूँ। अगर लॉबी थोड़ा ठीक ठाक रहे, मतलब नॉर्मल लॉबी रहे, तो उस सिचुएशन में मेरा किल का टारगेट रहता है आठ से दस किल, मतलब पंद्रह से बीस बंदे जब अलाइव रहते हैं ना तो फिर मैं किल करना स्टार्ट कर देता हूँ। लेकिन स्टार्टिंग के दिन सारे के सारे बंदे अच्छे आते हैं, हर लॉबी हार्ड लॉबी आता है, तो उस सिचुएशन पे आपको सर्वाइव करने पे ही ध्यान देना है, मतलब कि अपना पोजीशन पॉइंट निकालने पे ही ध्यान देना है। क्योंकि अगर आप स्टार्टिंग के दिन पुश कर रहे हो Rank push, तो फिर नॉर्मल लॉबी भूल ही जाओ भाई, हर लॉबी हार्ड लॉबी आता है। मैं खुद खेलता हूँ स्क्वाड में, भले ही मैं पुश करूँगा लेकिन स्क्वाड में सबसे ज़्यादा हार्ड लॉबी आता है स्टार्टिंग के दिन। डुओ में थोड़ा ठीक नॉर्मल लॉबी कभी कभी आ जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि आपको बिल्कुल भी नूब लॉबी मिलेगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा। स्टार्टिंग के दिन हमेशा हार्ड लॉबी ही आता है। तो ये चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखना कि आपको थोड़ा बहुत सर्वाइव करके ही खेलना है, मतलब कि ज़्यादा रिस्क लेकर नहीं खेलना है। हमेशा बुइया पे फोकस करो यार, ऑटोमेटिक ही आपका किल निकल जाएगा। अगर आप बुइया करोगे तो दो चार किल पाँच किल आराम से निकाल लोगे अगर बुइया पे फोकस किया रहोगे तो। जैसा कि हम लोग हमेशा खेलते हैं स्क्वाड में, जब भी Rank push करता हूँ मैं, मतलब स्टार्टिंग के दिन, तो वैसा ही करके हम खेलते हैं कि अपना टारगेट है बुइया, भले किल निकले ना निकले वो बात की बात है, लेकिन बुइया होना चाहिए, ऐसा सोच के हम लोग खेलते हैं। और जब इंड इंड में आते हैं ना तो फिर ऑटोमेटिक किल निकल जाते हैं भाई। ये मतलब खुद के एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ मैं, तो ऐसा करके आप खेलना। और अगर आप आने वाले न्यू सीज़न में Rank push करना चाहते हो, मास्टर GRANDMASTER जो भी करना चाहते हो, मतलब GRANDMASTER करना चाहते हो और सबसे पहले GRANDMASTER लगाना चाहते हो, तो फिर आपको एक टिप्स देता हूँ मैं भाई, सोलो मत खेलो, स्क्वाड में खेलो या फिर डुओ खेलो, क्योंकि सोलो में हर मैच में आप पूरा प्लस नहीं लगा सकते, मतलब हर मैच में पूरा प्लस होगा ही नहीं आपका। इसलिए मैं खुद स्क्वाड खेलने वाला हूँ आने वाले सीज़न में, क्योंकि मेरे को रीजन जाना है यार। लगातार तीन सीज़न से शायद, हाँ तीन ही सीज़न हो गया, मैं लगातार रीजन जाता हूँ, स्टार्टिंग में ही GRANDMASTER लगा लेता हूँ, सबसे पहले लगाता हूँ और रीजन चला जाता हूँ। तो इस सीज़न में रीजन में ज़रूर से जाऊँगा मैं, इसीलिए मैं स्क्वाड में खेलूँगा। और अगर आप भी रीजन लगाना चाहते हो तब फिर स्क्वाड या फिर डुओ दोनों में से एक पुश कर सकते हो, सोलो को छोड़ ही दो, क्योंकि सोलो में आपका रीज़न लगेगा ही नहीं भाई। सबसे लास्ट में GRANDMASTER लगे, GRANDMASTER लगेगा ज़रूर, मतलब कोई बड़ी बात नहीं है GRANDMASTER लगाना सोलो में, मतलब इजीली आप लगा सकते हो, लेकिन वही बात है आप रीज़न नहीं कर सकते। अगर आप GRANDMASTER के लिए मतलब खेलना चाहते हो तब आसानी से आप सोलो में लगा सकते हो GRANDMASTER, लेकिन रीज़न करना है सबसे पहले GRANDMASTER पहुंचना है, तब वो चीज़ सोलो में नहीं हो पाएगा। डुओ या फिर स्क्वाड आपको खेलना ही पड़ेगा, क्योंकि डुओ और स्क्वाड में आप इजीली पूरा प्लस निकाल सकते हो। अब ये बात काफ़ी लोगों को ऐसा कहीं ना लग जाए यार कि मैं डुओ और स्क्वाड खेलने में पूरा प्लस मिल जाएगा ऐसा बोल रहा हूँ, तो आप डुओ और स्क्वाड मैच स्टार्ट करोगे और एंड होते होते आपको पूरा प्लस मिल जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी मत समझना भाई। आपको किल निकालना पड़ेगा यार, तब जाके पूरा प्लस मिलेगा, जो कि सोलो में दस किल करोगे तब भी पूरा प्लस नहीं मिलता। मतलब अगर आपने वीडियो देखा होगा मेरा तो आपको पता होगा, सोलो में दस किल करोगे फिर भी पूरा प्लस नहीं मिल पाता भाई, मतलब पैंतीस सौ का डैमेज रहता है फिर भी पूरा प्लस नहीं मिलता दस किल के साथ। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ सोलो मत खेलना करके भाई। हर मैच में आप स्टार्टिंग कोई भी प्लेयर दस किल नहीं निकाल सकता हर मैच में, कितना भी ज़्यादा प्रो रहे वो भी दस किल नहीं निकाल सकता भाई हर मैच में, वो भी सोलो में यार, इतना इजी नहीं है मतलब। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि स्क्वाड में पुश करनी, स्क्वाड में आप पाँच से छः किल, ज़्यादा से ज़्यादा सात किल, उससे मतलब उतने में आराम से पूरा प्लस मिल जाता है। और सोलो मतलब स्क्वाड में डैमेज भी मिलता है यार अच्छा खासा, क्योंकि जब बंदा डाउन होगा उसको भी फिनिश करोगे, उसका भी डैमेज काउंट होगा, तो बहुत ज़्यादा डैमेज इंक्रीज हो जाता है स्क्वाड खेलने से। तो इसीलिए स्क्वाड में पूरा प्लस मिल जाता है। तो यही बात मैं बोल रहा हूँ, कहीं ऐसा मत समझ लेना कि मैच स्टार्ट किए सो मतलब स्क्वाड में और पूरा प्लस मिल गया, ये बिल्कुल भी मत समझना। तो फिर यही था यार आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
I'm feeling like I'm torn apart.